नमस्कार दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में तो दोस्तों आज हम आपको बताने वाले हैं उत्तर परदेश राज के लखीमपूर खीरी जिला के बारे में तो दोस्तो वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजेगा अपने दोस्तों के साथ सेयर कर दीजेगा और अभी तक आपने हमारे चलन को सब्सक्राइब नहीं किया है तो और भी वीडियो देखने के लिए नीचे दिये हुए रेड कलर के बटन को दबा कर हमारे चनल को सब्सक्राइब कर जीजिएगा और दोस्तो अगर आप अपने जिला के बारे में जाना चाते हैं तो भी अमें नीचे कोमेंट करकर जरूर बताएगा यह दोस्तो जो सीरी चल रही है वो उत्तर परदेश में जितने भी जिला है उनपर चल रही है बेश्ट बंगॉल बिहार जारखंड के कई जिलो पर वीडियो बन चुका है आप जायका चैनल को चेक कर सकते हैं तो दोस्तो लखीमपूर खीरी जिला यह जिला भारत देश के उत्तर परदेश राज में इस्तित उत्तर परदेश के 75 जिलो में से एक लखीमपूर खीरी जिला के नाम से जाना जाता है यह जिला उत्तर परदेश की राधानी लखनव के सटे हुए बसा हुआ है जिस वज़ा से इस जिले की सीमा उत्तर परदेश की राधानी लखनव से मिलती है इस जिले का हेड़कॉर्टर ओफिस लखीमपूर सहर में मौजूद है और लखीमपूर खीरी जिला लखनव मंडल के अंतरगत आता है लखीमपूर खीरी जिला के पुलोसी जिले का नाम हरदोई जिला, साजहापूर जिला, भहराइच जिला, पिली भीद जिला और सीता पूर जिला है लखीमपूर खीरी जिला में 7 तैसिल, 10 नगर पाली का, 4 नगर पाली का परिसद, 10 नगर पंचायत, 23 पुलिस इस्टेशन, 2 सरकारी मुख्य बैंक, 2 विश्व बिद्याले और 1167 ग्राम पंचायते हैं चैतरफल की बात करें तो इस जिले के खुल्ख चैतरफल, 780 वर्ग किलो मीटर में फायला हुआ है और आबादी की बात करें तो वर्ष 2,011 के जनगर्ना की अनुसार इस जिले की कुलाबादी, 40,21,243 जिसमें की पुरूष की कुलाबादी, 21,23,000 और महिला की कुलाबादी, अठारा लाख अंठानवे हजार एक सो चपपन है इस जिले का अवसत लिंगन उपात आठ सो चौरानवे के करीब है यानि कि यहाँ पर एक हजार पुरुस में आठ सो चौरानवे महिला है लखिमपूर खिरी जिला के मुख्य नदी का नाम सारधा नदी है सारधा नदी के किनारे पर बसा यह जिला उतर पर देश की राधानी लखनव से महज 130 किलो मीटर तथा देश की राधानी दिल्ली से लगभग 426 किलो मीटर के दूरी पर बसा हुआ है सडक रास्ते की बात करे तो लखिमपूर खिरी जिला सडक के माध्यम से उतर पर देश के बड़े बड़े जिलों के साथ अच्छी तरह से जुडा हुआ है इस जिला के माध्यम से नेशनल हाईवे संख्या 15 गुजरती है जो आगे चल कर उत्तर परदेश के बड़े बड़े जिलों से मिलती है यह जिला बस के माध्यम से भी पोडोसी जिला और जिला के छोटे बड़े गावों तक भी बस सेवा मुईया परदान कराता है रेलवे स्टेशन की बात करें तो यहां का नजदी की रेलवे स्टेशन सीतापूर रेलवे जक्सन है और लखिमपूर रेलवे स्टेशन है लखिमपूर रेलवे इस्टेशन पर तीन प्लेटफॉर्म और चार पतरिया सामिल है और इस रेलवे इस्टेशन का कोड ल, एम, पी है और लखिमपूर रेलवे इस्टेशन नर्थ इस्टन सेंटरल रेलवे जोन के लखनावू LIR डिवीजन के अंतरगत आता है सिच्चा की बात करे तो लखिमपूर खिरी जिला में कई ऐसे छोटे बड़े स्कूल वग कॉलेज हैं जिसके मादियम से यहां के बच्चे अच्छी तरह से सिच्चा प्राप्त कर सकते हैं वैसे जिले की साच्छर्था दर 60 पर 30 है यानि कि यहां के आबादी के अनुसार 60 पर 30 लोग पढ़े रिखे हैं जिसमें की पूरुस्वमहिला दोनों सामिल हैं बेउसाई की बात करें तो इस जिले का मुख बेउसाई खेती है यह जिला काफी हत्था खेती और तवेउस्ता पर निर्बर करता है सारधा नदी के किनारे पर बसा यह जिला बहुत ही अच्छा और उफजाऊ है यहां का मुख फसल गन्ना है दोस्तो लखिमपूर खिरी जिला के बारे में आपकी क्यार राय है हमें नीचे कॉमेंट करकर जरू बताएगा और वीडियो पुरा देखने के लिए दिल से धन्यवाद